हेलो ट्रेडर्स, कल के वीडियो में हमने nifty के 15 मिनट चार्ट में देखा था 38% रिट्रेसमेंट लेवल जो आ रहा था 14,894 और बैंक nifty की अगर बात करें तो वहाँ पे आ रहा था 38% रिट्रेसमेंट 35,888, राइट। इन दोनों लेवल के ऊपर जो है हम मान रहे थे कि ये nifty इसके ऊपर और बैंक nifty इसके ऊपर पॉजिटिव हो सकता है। मॉर्निंग में हमें पॉजिटिविटी देखने को मिली, लेकिन दस बजकर सात मिनट के बाद जो है प्रॉब्लम शुरू हुआ एनएसई में, और जो साढ़े तीन बजे के बाद जब मार्केट प्री ओपन के बाद फिर से 3:45 को ओपन हुआ, उसके बाद चार बजकर सात मिनट पर सीतारमन जी के ट्वीट के बाद जो यहाँ पे जो है ये लेवल दोनों ब्रेक हो गए और पॉजिटिव न्यूज़ के चलते दोनों में nifty और बैंक nifty में ये जो हमारा ब्रेक इवन पॉइंट था, ब्रेक होने के बाद बहुत अच्छा बाउंस हमें देखने को मिला। तो आगे क्या चेंजेस हो सकते हैं, क्या पॉसिबिलिटी हो सकते हैं, वो आज के वीडियो में हम समझने की कोशिश करते हैं। शुरुआत करते हैं nifty के वन आवर चार्ट से। यहाँ पे वन आवर चार्ट को देखें तो इससे पहले के वीडियो में हम मान रहे थे वन टू थ्री और ये एक इरेगुलर करेक्शन मान रहे थे जो कि आज हम मान सकते हैं कि यहाँ पे पूरा हो चुका है। तो ये ए बी और सी यहाँ पे वेव फोर पूरा हो चुका है। यहाँ से अगर हम वेव फाइव के प्रोजेक्शन निकाले तो 38% आ रहा है 15,269 पे और 61% आ रहा है 15,661 पे। तो ये जो रेंज है इस रेंज में जो है ये वेव फाइव पूरा हो सकता है, राइट। लेकिन ये 38% है, ये हाई के नीचे आ रहा है, तो हम मान सकते हैं इस हाई के ऊपर और 61% इसके बीच में जो है वेव फाइव जो है प्रोजेक्ट हो सकता है, राइट। तो अभी के लिए अगर हम देखें तो वन आवर चार्ट से हमें लग रहा है कि ये जो है वेव फोर इरेगुलर करेक्शन के चलते पूरा हुआ है और यहाँ से जो है वेव फाइव ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ से जो बाउंस है उसको अगर हम देखने की कोशिश करें 14,635 से, उसको अगर हम लोअर टाइम फ्रेम में देखें तो यहाँ से इस चार्ट में 14,635 से ये इसको हम मान लेते हैं वेव वन, ये मान लेते हैं वेव टू, और यहाँ से जो बाउंस हमें देखने को मिला है यहाँ पे वन, और ये जो पूरा कैंडल है बड़ा सा, ये जो है थ्री थर्टी से लेके थ्री सेवन तक का जो ये प्री ओपन का जो है ये कैंडल है, तो इसको हमें टोटली इग्नोर करना है इस कैंडल को, राइट। और यहाँ पे जो है थ्री फोर्टी फाइव से फिर से ट्रेडिंग स्टार्ट हुआ था। तो यहाँ से वेव टू के बाद अगर हम देखें तो वन और टू कंप्लीट हो चुके हैं, और यहाँ से जो ये वेव थ्री हम मान रहे हैं उसका अगर हम रिट्रेसमेंट निकाले तो 23 परसेंट आ रहा है 14,950 और 38 परसेंट आ रहा है 14,914। इसके नीचे अगर ट्रेड करता है तो फिर से हम nifty में नेगेटिव हो जाएंगे। अदरवाइज ये जो है इमीडिएट सपोर्ट रेंज है जहाँ पे ये ऑलरेडी आ चुका है, राइट। तो यहाँ से इस रेंज में से फिर से हमें बाउंस देखने को मिल सकता है अगर ओवरऑल यहाँ पे वेव फोर पूरा हो चुका है और यहाँ से वेव फाइव ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। हाँ, अगर इसके नीचे ट्रेड करता है तो ही हमें अल्टरनेटिव काउंट को ध्यान में रखना है। और ये अल्टरनेटिव काउंट क्या है वो समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे जो है अगर इस फाइव मिनट चार्ट में हम पैटर्न को देखने की कोशिश करें तो ये बाउंस जो है हमें क्लियरली थ्री वेव बाउंस लग रहा है, राइट। और ये जो है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन इसको अभी हम एक करेक्टिव वेव मान लेते हैं, राइट। ये एबीसी के बाद फिर से करेक्टिव वेव, और यहाँ पे अगर हम देखें तो अभी तक ये थ्री वेव मूव है तो ये इसको हम एबीसी मान सकते हैं। अगर इसके नीचे ट्रेड करता है 14,914 के नीचे ट्रेड करता है 15 मिनट से ज़्यादा, तभी हमें इस अल्टरनेटिव वेव काउंट के बारे में सोचना है कि ये करेक्टिव बाउंस है और nifty फिर से नया लो कर सकता है अगर इसके नीचे ट्रेड करता है तो। तो अभी के लिए मैंने यहाँ पे वेव वन और वेव टू लिया है और यहाँ पे भी वन टू लिया है, जबकि यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि ये थ्री वेव मूव है। तो ऐसा हमने क्यों किया, इसका एक ही रीज़न है, इसके आगे का जो हमने चार्ट देखा वन आवर का, nifty का जो वन आवर चार्ट देखा हमने, वहाँ पे लग रहा है कि ये इरेगुलर करेक्शन यहाँ पे वेव फोर पूरा हुआ और यहाँ से वेव फाइव ऊपर की तरफ जा सकता है, इसीलिए हमने जो यहाँ के वेव काउंट है वो उस हिसाब से लिए हैं। लेकिन डेफिनेटली मार्केट ओपनिंग के बाद लाइव मार्केट में जब भी यहाँ पे कुछ ऐसा हमें सिनारियो दिखे कि पॉसिबिलिटी चेंज हो रही है तो यहाँ पे हमें वो अल्टरनेटिव काउंट को ध्यान में रखना है अगर इसके नीचे ट्रेड करता है तो। और ये लेवल जो है वो अगर नया हाई करता है तो उसके हिसाब से चेंज होते रहेंगे, राइट। तो ये इसको कंसिडर करेंगे हम अभी के लिए सपोर्ट रेंज, और ये नया हाई करता है तो ये सपोर्ट रेंज शिफ्ट होती जाएंगी ऊपर की तरफ, राइट। तो उसके हिसाब से आप nifty में अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बना सकते हैं। ओवरऑल वन आवर चार्ट से देखें तो यहाँ पे वेव फोर पूरा हो चुका है और वेव फाइव ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और इस लेवल को ध्यान में रखना है, राइट। Bank Nifty की अगर बात करें तो Bank Nifty में भी अगर वन आवर चार्ट में देखें तो यहाँ पे वन टू थ्री और यहाँ पे भी हम मान लेते हैं कि ये एक इरेगुलर करेक्शन है और यहाँ पे वेव फोर पूरा हो चुका है क्योंकि ये एक इम्पल्सिव डिक्लाइन हमें लग रहा है, राइट। तो ये इम्पल्सिव डिक्लाइन जो है ये इरेगुलर का वेव सी हो सकता है या तो फिर एक डाउन साइड में नया इम्पल्स हो सकता है, तो फिर यहाँ पे करेक्टिव बाउंस के बाद डिक्लाइन हो सकता है। लेकिन अभी के लिए अगर हम nifty और Bank Nifty में दोनों के दोनों में अगर सिमिलरिटी की बात करें तो ये एक इरेगुलर करेक्शन हो सकता है। और यहाँ से अगर हम वेव फाइव के प्रोजेक्शन निकाले तो 38% आ रहा है thirty seven thousand six double two पे और 61% आ रहा है thirty nine thousand two fifty seven पे, और ये हाई ऑलरेडी है thirty seven thousand seven zero eight। तो इसके ऊपर और इसके बीच में जो है Bank Nifty वेव फाइव पूरा कर सकता है। ये हम वन आवर चार्ट से कंक्लूड कर सकते हैं, राइट। लेकिन अभी के लिए अगर हम ये जो है 34,976 से जो बाउंस है उसको अगर देखने की कोशिश करें लोअर टाइम फ्रेम में, तो यहाँ से समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो बाउंस यहाँ पे इसको हम मान लेते हैं वेव वन, यहाँ पे वेव टू, राइट, फिर यहाँ पे वेव थ्री और ये वेव फोर और ये जो है वेव फाइव। इसको मैंने आ, सभी फिबोनाची रेशियो के हिसाब से इंटरनल वेव काउंट को भी आ, दो बार चेक किया है, आप भी एक बार हो सके तो चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे पॉसिबल है ये वन टू थ्री फोर और फाइव, यहाँ पे फाइव वेव मूव है तो ये ए और वन यहाँ पे हो सकता है thirty five thousand six forty one पे, और यहाँ पे जो 345 को Bank Nifty फिर से ओपन हुआ था वो ये ये जो है ओपनिंग था और वहाँ से इमीडिएट बाउंस हमें देखने को मिला था। तो यहाँ पे जो है ये बी और टू पूरा हो सकता है और यहाँ से फिर से सी और थ्री स्टार्ट ऑलरेडी हो चुका है, जो करीबन 123% से थोड़ा ज़्यादा प्रोजेक्ट हुआ है। तो ये ए और वन, बी और टू और सी और थ्री हो सकता है, राइट। अगर ये थ्री है तो कंटिन्यूसली चलता रहेगा। और यहाँ पे अगर हम देखें तो इस पूरे सी और थ्री का अगर हम रिट्रेसमेंट निकालें तो 23% आ रहा है thirty six thousand three twenty six और 38% आ रहा है thirty six thousand one seventy seven। इसके नीचे अगर ट्रेड करता है 36,177 के नीचे अगर ट्रेड करता है Bank Nifty 15 मिनट से ज़्यादा, तो यहाँ पे हम मान लेंगे कि ये जो बाउंस है वो एक करेक्टिव बाउंस हो सकता है एबीसी, और यहाँ से Bank Nifty फिर से नीचे की तरफ जा सकता है। लेकिन ये हमें तभी सोचना है जब ये लेवल ब्रेक करके nifty नीचे, Bank Nifty नीचे सस्टेन करता है, राइट। अदरवाइज ये जो है इमीडिएट सपोर्ट रेंज है और यहाँ से फिर से Bank Nifty ऊपर की तरफ जा सकता है, जैसा कि हमने वन आवर चार्ट में देखा था। लेकिन हमें सेफ्टी के लिए ये लेवल को ध्यान में रखना है। लाइव मार्केट में कुछ भी चेंज होता है तो उसके हिसाब से अपनी अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी को भी चेंज करना। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।